मुरदबाद पहुंचे ओंपकास राजबार ने मीडिया से बात करती हुए परदान मंतरी मोधी पर निशाना साथ दिवे कहा कि जब वो बिर्यानी खाने पाकिस्तान जा सकते हैं तो OBC मजार पर चादर चड़ाने क्यों नहीं जा सकते दरसल कल OBC बहराई जनपद में एक मजार पर चादर चड़ाने गए थे और सुहेल देव महराज के मंदिर से किनारा किया था जिसे लेकर भासपा ने राजबर और OBC के गटवंदन पर सबाल उठाए हैं जिसका आज मुरादावार में उन्होंने जबाब देते हुए मोधी को घेरा है वहीं टू चाइल्ड पोलीसी पर पूछे गए सवाल पर ओम्प्रकास राजबर सोच में पढ़ गए और कहने लगे वो जन संख्या नियंतरण के पक्ष में तो हैं लेकिन सत्ता में बेटे लोगों का तो काम ही कानून बनाना है वो बनाते रहेंगे दरसल ओम्प् आज मुरादाबाद मंदल की समिक्षा बैठा कर संगठन को लेकर इसी उद्देश से घर आने का तारक्रम है तो में जी के साथ गड़बंधन हो गया है कि क्या मैसेज दिया है यह कि एक है पचास दलों का गड़बंधन भार्ती जनता पार्टी मिला करके देश और प्रदे समय से बन रही है कि तो अब उत्तर प्देश में अभी पिछली सरक रहा यह यह दो गड़बंधन का दोर चल्ला उस गड़बंधन के दौर में हमने भी भागी दारी संकल्फ मुर्चा सबनाके और दस दलों का गड़बंधन किया और ढि कर दो कि मजार पर गए रखें कि आपके जो इसके नाम पर आपके पार्टिस वेजिए बहुत अच्छा मैसेज है जब देश के प्रधान मंत्री मानी नरेंद्र मोदी जी बिर्यानी खाने पाकिस्तान जाते हैं और देश के सामने भारत पाकिस्तान से गुमराहियत पैदा कराते हैं आडवानी जी जिन्ना के हां मजार पर चादर चड़ाने चले जाते हैं राजना जी जाकर के जो है रोजा खोल से हैं लखनव में मुसल्मानों के बीच में बैट करके ये नहीं दिखाई देता हैं कास्मीर में महबुबा मुप्ति से ये समझावता करते हैं और वीजेपी मिल के सरकार बनाती है अभी नागा लैंड में वहाँ एक मुसलिम पार्टी समझावता करके सरकार बनाने की कवायत में लगे हैं ये करें तो रासलीला हम करें तो करक्टर डिला देखे इनके पास कोई मुद्दा है नहीं आज ये बेरोजगारी पे बात करने लायक नहीं रह गई है भाजपा आज महंगाई पे बात करने लायक नहीं रह गई है भाजपा आज बेरोजगारी पे बात करने लायक भाजपा नहीं रह गई है लायन आडर पे बात करने के लायक नहीं रह गई भाजपा तो यह जनता का ध्यान भठकाने के लिए इसी तरह के सबुफा खाली छोड़ते हैं कोई अंतर नहीं है जो वाज लोगत अंतर में हो रहा है वही फुस्वान हो रहा था लुद पर अब ये ब्लाज के दम पर आइस तमझुआ उठ के दम पर प्राज पाट मिलना है पराब कितना है मुहन भागवाज जी ने जो कहा कि जो मुसल्मान और हिंदू का डियन्य एक है तो फिर यह दंगे क्यों हुए इसके पहले फिर लोगों को मारा पीटा क्यों गया और मुझे तो जहां तक लग रहा है कि दियन्य एक है तो भारती जनता पार्टी को मुसल्मानों की आवादी 22% है इनको अस्ची टिकट दे दो विधान सभा में तब तो माने कि दियन्य एक है यह खाली ध्यान भटकाने के लिए बयान दे रहे हैं दियन्य एक होने का भी जो कि अठ्य होन होने प्रमाढ प्रस्तुत किसे जहां हि यह अत्य क्या है अधया है रोछड़ान कासी आवा कि इन लोगों की भतिजी वोलगों की देखिए हम मानते हैं जनसंख्या नियंत्रण कानून हम भी उसके स्विकार हैं लेकिन सत्ता में बैठे हुए उपर से नीचे तक हैं यह लोग जो कानून बनाने वाले लोग हैं कि तो कानून बनाई भे करेंगे जाके पर फटे बेवाई सोही जाने पीर पर आई कि 2017 में अप्लेश की साइकल सब्साइब भावर भाजी जाएगी आपका भी गटवंदन हुआ है तक करेंगे तक कि मंजील तक कि क्या मंजील तक डिल्ली तक कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि तेखे 43 पर्सेंट टाप फिछडों का है जिनको सभी पार्टियों ने लूटा है जब हिस्यदारी देने की बात आती है तो सारी पर्टियां भाग खड़ी होती है इनको हिस्यदारी नहीं देती है आवट लेना होता है फ़री निके बीच में आ जाती है तो यह 45 पर्षट पिछडा और 22 पर्षट मुसलमान सव में 65 हमारा है और 35 में भी बटवारा है